नमस्कार दोस्तों, मैं astrologer Rajesh kalia हार्दिक स्वागत करता हूं आपका आपके अपने YouTube channel Akshitastro master में। मेरे मिथुन लगन वाले दोस्तों, कैसे हो दोस्तों? यह वीडियो आपके लगन पर आधारित है। आपकी जन्म कुंडली के प्रथम स्थान पर अगर तीन का अंक लिखा हुआ है तो समझिए आपका लगन मिथुन है तथा यह वीडियो आपके लिए है। दोस्तों, आपकी लगन का स्वामी अर्थात लग्नेश बुद्धि कारक बुध है तथा प्रेम प्यार भाव का स्वामी स्वयं प्रेम प्यार एवं रोमांस कारक शुक्र है। इसलिए मिथुन लगन वाले बौद्धिक क्षेत्र हो या प्रेम जीवन, दोनों ही क्षेत्रों में बहुत अच्छा कार्य करते हैं। बुद्धि बल, ज्ञान, प्रेम प्यार और रोमांस आप में कूट कूट कर भरा होता है। बचपन से ही प्रेम संबंध स्थापित हो जाते हैं। दोस्तों, अक्टूबर माह की बात करें तो इस माह बुध और शुक्र की स्थिति बहुत उत्तम बनी हुई है। बुध आपकी लगन के लिए लगन स्वामी के साथ साथ चतुर्थ भाव का स्वामी भी है। चतुर्थ भाव कुंडली का बहुत ही शुभ और महत्वपूर्ण भाव है। इस भाव से मन, माँ, मातृभूमि, भूमि भवन, जमीन जायदाद, वाहन, सुख और जनता आदि का विचार किया जाता है। दोस्तों, 26 अक्टूबर तक बुध चतुर्थ भाव अपने ही भाव में संचार करेगा तथा गुरु की शुभ दृष्टि में रहेगा। लग्नेश और चतुर्थेश बुध की शुभ और मजबूत स्थिति आपको शारीरिक रूप से स्वास्थ्य के साथ मानसिक रूप से भी स्वास्थ्य मजबूत और प्रसन्नता प्रदान करेगी। सुखों में वृद्धि होगी। घर परिवार में सुख, शांति और प्रसन्नता का माहौल बनेगा। भौतिक सुखों के कारक शुक्र का साथ में युति योग भौतिक सुखों का विस्तार करेगा। पारिवारिक सदस्यों के साथ संबंधों में स्नेह एवं मधुरता में वृद्धि होगी। खासकर माता जी के सुख, स्नेह, सहयोग, स्वास्थ्य और स्वभाव पर बहुत बेहतर प्रभाव देखने को मिलेगा। घर में सुख, समृद्धि और शांति का वास होगा। चतुर्थ भाव पर गुरु की दृष्टि सोने पर सुहागे जैसा कार्य कर रही है। वाहन के संबंध में कोई परेशानी है तो अक्टूबर माह में वह परेशानी भी दूर होगी। वाहन सुख में वृद्धि के योग बनेंगे। आपकी बौद्धिक क्षमता और ज्ञान में अद्भुत वृद्धि देखने को मिलेगी। कार्य क्षेत्र में आपको अपनी बौद्धिक योग्यता, ज्ञान, कौशल और सूझबूझ का बहुत लाभ मिलेगा। बौद्धिक क्षेत्रों से जुड़े दोस्तों के लिए अक्टूबर माह काफी महत्वपूर्ण रहेगा। विद्यार्थियों को भी बढ़ी हुई बौद्धिक योग्यता और ज्ञान का बहुत लाभ मिलेगा। दोस्तों, पंचम भाव के स्वामी शुक्र और बुद्धि कारक बुध पर गुरु के प्रभाव से विद्यार्थी शिक्षा, प्रतियोगी परीक्षाओं और अनुसंधान क्षेत्र में बहुत अच्छा कार्य करेंगे। शिक्षा के प्रति रुचि और एकाग्रता में वृद्धि होगी।
शास्त्रों में पांच प्रकार के पंच महापुरुष योगों की बहुत प्रशंसा की गई है। अक्टूबर माह में उनमें से दो प्रकार के गुरु के द्वारा हंस नामक योग तो बुध के द्वारा बदर नामक महापुरुष योग का निर्माण आपकी लगन कुंडली पर बन रहा है। लगन पर इन योगों के निर्माण का अधिक महत्व है, इसलिए मिथुन लगन वालों के लिए अक्टूबर माह काफी सकारात्मक रहेगा। लग्नेश और पंचमेश शुक्र पर गुरु की दृष्टि आपको सकारात्मक बनाएगी। आपके विचारों में शुद्धता के साथ सोच सकारात्मक देखने को मिलेगी। मिथुन लगन वाले प्रेमियों को गुरु और शुक्र के दृष्टि संबंध का बहुत लाभ मिलेगा। प्रेम संबंध मधुर, मजबूत तथा पक्के रूप से स्थापित होंगे। प्रेम विवाह के इच्छुक प्रेमियों के लिए यह समय इच्छा पूर्ति के अवसर पैदा करेगा। प्रेम संबंधों को विवाह सूत्र में बांधने के लिए घर के बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद और रजामंदी सरलता से मिल सकती है। दोस्तों, अक्टूबर माह में शनि का वक्री अवस्था से मार्गी होना मिथुन लगन वालों के लिए बहुत बड़ा सकारात्मक बदलाव लेकर आएगा। हर क्षेत्र पर इसका सकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। पिछले समय से अष्टम भाव पर वक्री अवस्था में गोचरस्थ शनि की आपकी लगन के कर्म स्थान, धन स्थान और संतान क्षेत्र पर वक्र दृष्टि नकारात्मक प्रभाव पैदा कर रही है। इससे गुरु और राहु की शुभता के भी वह शुभ फल प्राप्त नहीं हो रहे हैं जो कि होने चाहिए। वक्री शनि की दृष्टियां सब कुछ गुड़ गोबर कर रही हैं। धन के आवागमन में कमी बनी हुई है। मेहनत के बराबर लाभ नहीं मिल रहा है। तेईस अक्टूबर को वक्री अवस्था में गोचर शनि का मार्गी होना सबसे बड़ी राहत लेकर आएगा। कर्म स्थान, धन स्थान और संतान क्षेत्र से पेश आ रही परेशानियों से छुटकारा मिलेगा। धन के आवागमन में तेजी आएगी। आप बचत करने में सफल रहेंगे। विद्यार्थियों, प्रेमियों और निवेश कार्यों से जुड़े दोस्तों को भी शनि के मार्गी होने का बहुत लाभ मिलेगा। पिछले समय से भाग्य के सुख एवं सहयोग में महसूस हो रही कमी दूर होगी। दोस्तों, शनि के मार्गी होने से भाग्य को शक्ति मिलेगी, क्योंकि आपकी राशि के लिए शनि भाग्यभाव के स्वामी भी है। इसके अलावा अक्टूबर माह में चार ग्रहों मंगल, सूर्य, शुक्र और बुध का राशि परिवर्तन है। देखते हैं इन ग्रहों का राशि परिवर्तन आपकी लगन पर क्या प्रभाव डालेगा। अक्टूबर माह में सबसे पहले मंगल का राशि परिवर्तन है। सोलह अक्टूबर तक मंगल व्यय भाव पर संचार कर अनावश्यक व्ययों में वृद्धि कर सकता है, इसलिए सोलह अक्टूबर तक अनावश्यक व्ययों के प्रति सतर्क रहें। फालतू के खर्चों पर लगाम लगाने की आवश्यकता रहेगी। सोलह अक्टूबर को मंगल राशि परिवर्तन कर आपकी लगन में प्रवेश कर जाएगा। ऊर्जा कारक मंगल का लगन पर प्रभाव आपके जोश और ऊर्जा शक्ति में वृद्धि करेगा। मंगल जनित जोश एवं ऊर्जा शक्ति आपको जीवन में आगे बढ़ने तथा कुछ नया करने के लिए उत्साहित और प्रेरित करेगी। गर्म ग्रह मंगल के प्रभाव से आपके स्वभाव में भी क्रोध के भाव की अधिकता रहेगी। 16 अक्टूबर के बाद क्रोध पर नियंत्रण रखें। दोस्तों, मंगल के बाद राशि परिवर्तन है प्रतापी सूर्य का। 17 अक्टूबर तक सूर्य चतुर्थ भाव में गुरु की दृष्टि में रहेगा। गुरु के प्रभाव से सूर्य की स्थिति कुछ शुभ रहेगी। सरकार और पिता का सहयोग आपके साथ बना रहेगा। सरकारी कार्यों के लिए 17 अक्टूबर तक का समय अधिक बेहतर रहेगा। 17 अक्टूबर को सूर्य राशि परिवर्तन कर अपनी नीच राशि और पंचम भाव में प्रवेश कर राहु केतु और शनि के प्रभाव क्षेत्र में आ जाएगा। सूर्य पर शत्रु और पापी ग्रहों के प्रभाव से सूर्य इस समय कुछ कमजोर स्थिति में रहेगा। इससे सूर्य के सहयोग में कमी रहेगी। मान सम्मान कारक सूर्य के सहयोग में कमी आपकी मान प्रतिष्ठा में कमी कर सकती है। इसलिए 17 अक्टूबर के बाद समाज में अपनी मान प्रतिष्ठा के प्रति सजग रहें। पिता के साथ भी संबंधों में स्नेह एवं मधुरता बनाए रखें। सूर्य के बाद राशि परिवर्तन है शुक्र का। 18 अक्टूबर तक शुक्र चतुर्थ भाव पर संचार करेगा। चतुर्थ भाव पर शुक्र नीच भंग राजयोग का निर्माण करेगा। इसलिए चतुर्थ भाव पर शुक्र के बहुत अच्छे परिणाम देखने को मिलेंगे। आपका मन उत्साहित और प्रफुल्लित रहेगा तथा मन में प्रसन्नता की अनुभूति करेंगे। दोस्तों, 18 अक्टूबर को शुक्र राशि परिवर्तन कर पंचम भाव अपने ही भाव में प्रवेश कर जाएगा। शुक्र की यह स्थिति बहुत उत्तम है। कुल मिलाकर पूर्ण माह शुक्र के बेहतर परिणाम देखने को मिलेंगे। 26 अक्टूबर को लग्नेश बुध भी राशि परिवर्तन कर पंचम भाव में केंद्र त्रिकोणपति राजयोग का निर्माण करेगा। इस योग के फलस्वरूप लक्ष्मी माँ की विशेष प्रसन्नता प्राप्त होगी। मास के अंत में आपकी लगन पर बहुत महत्वपूर्ण ग्रह गोचरीय स्थिति के साथ आप नवंबर माह में प्रवेश करेंगे। दोस्तों, आपको यह वीडियो कैसी लगी कृपया लाइक, शेयर, कमेंट्स और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।